नवरात्रि के छठे दिन माँ के किस स्वरूप की पूजा होती है? जय भैरव बाबा की जय माँ दुर्गे। मेरे प्रिय दर्शकों, मैं jyotishacharya प्रवीण और आप देख रहे हैं हमारा YouTube चैनल astrologytoday. मेरे प्रिय दर्शकों, या देवी स्वरूपतेषु कात्यायनी रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। मेरे प्रिय दर्शकों, नवरात्रि का छठा दिन यानी माँ दुर्गा के छठे स्वरूप माँ कात्यायनी का दिन माना जाता है। इस दिन यदि आप माँ कात्यायनी की पूरी श्रद्धा और भाव से पूजा अर्चना करते हैं तो आपको अर्थ, धर्म, काम और मोक्ष की प्राप्ति होती है। माँ कात्यायनी की कृपा से इंसान के जीवन में सुख, समृद्धि, सदाचार आदि का संचार होता है। माँ कात्यायनी सभी दुखों की हरनी है। वह अपने भक्तों को हर दुख से मुक्त करती है। लेकिन माँ कात्यायनी की पूजा से जुड़ी एक विशेष बात यह है कि यदि व्यक्ति के जीवन में विवाहित संबंधित कोई समस्या चल रही है तो उस व्यक्ति को नवरात्रि के छठे दिन माँ कात्यायनी की विशेष तौर से पूजा जो है करनी चाहिए और उनके मंत्र का जाप भी करना चाहिए। इस वीडियो में मैं आपको यह भी बताऊंगा कि नवरात्रि के छठे दिन अपने विवाह जीवन से संबंधित समस्या से छुटकारा पाने के लिए किस तरह से मतलब माँ कात्यायनी की आप पूजा करें, अर्चना करें। अब सुनिए आप पूजा विधि। मानता यह है कि गोपियों ने भगवान कृष्ण को अपने पति स्वरूप पाने के लिए माँ कात्यायनी की विशेष पूजा की थी और ये पूजा गोपियों ने कालिंदी यमुना के तट पर की थी। इसलिए माँ कात्यायनी का मतलब ब्रजमंडल अधिष्ठात्री के रूप में भी पूजा जाता है और माँ कात्यायनी को पीला और लाल रंग पसंद है। इसलिए ध्यान रखें कि माँ सिंहासन का जो माँ का सिंहासन होता है पीला या लाल रंग का हो। अगर आप पीले या लाल रंग के वस्त्र पहनकर माँ कात्यायनी की पूजा करते हैं तो इससे माँ प्रसन्न होती है और माँ को भोग के रूप में पीले रंग का प्रसाद चढ़ाना शुभ होता है। खास तौर पर यदि आप माँ को शहद का भोग लगाते हैं तो माँ को शहद अति प्रिय है और इसका प्रसाद ग्रहण करने पर माँ जो है अति प्रसन्न होती है और आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करती है। तो मेरे प्रिय दर्शकों, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय माँ दुर्गा।